स्वागत है आपका Namaste India news में। मैं हूं आपका दोस्त नवीन शर्मा। हम बात कर रहे हैं वट सावित्री पूर्णिमा 2019 की। दोस्तों, वट सावित्री पूर्णिमा 2019 के व्रत कथा, पूजा विधि, महत्व, पूजा सामग्री और ध्यान कुछ रखने योग्य बातों के बारे में आज हम चर्चा करेंगे। इस वीडियो को और इसे शेयर करें ताकि सब लोग जान सके इस महत्वपूर्ण जानकारी को और इसका लाभ ले सके। और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जिससे अपडेट रहे आप देश की सभी कैटेगरी की अपडेट एवं अलर्ट खबरों से। तो चलते हैं अपडेट की ओर, जान लेते हैं वट सावित्री व्रत 2019 के कुछ विशेष बातों के बारे में। दोस्तों, हिंदू धर्म में पति की दीर्घायु के लिए महिलाएं साल भर में कई विशेष तिथि और त्योहारों पर व्रत रखती है। उन्हीं में से एक है वट सावित्री व्रत। इस साल यह तिथि 16 जून को है। मान्यता है कि इस दिन पतिव्रता स्त्री ने यमराज से अपने पति सत्यवान के प्राणों की रक्षा की थी। तो आइए जानते हैं इस व्रत का महत्व, पूजन विधि और सामग्री के साथ इसकी पौराणिक कथा। दोस्तों, वट सावित्री व्रत क्या है महत्व? वट सावित्री के दिन सभी सुहागिन महिलाएं पूरे सोलह श्रृंगार कर बरगद के पेड़ की पूजा करती है और ऐसा पति की लंबी आयु की कामना के लिए किया जाता है। और पौराणिक कथा के अनुसार इस दिन ही सावित्री ने अपने दृढ़ संकल्प और श्रद्धा से यमराज द्वारा अपने मत पति सत्यवान को प्राण वापस कराए थे। इस कारण से ऐसी मान्यता है कि इस दिन जो स्त्री सावित्री के समान यह व्रत करती है उसके पति पर भी आने वाले सभी संकट इसी पूजन से दूर हो जाते हैं। तो कैसे पड़ा इसका नाम? दोस्तों, इस दिन महिलाएं वट यानी बरगद के पेड़ के नीचे सावित्री, सत्यवान व अन्य इष्ट देवों का पूजन करती है। इस कारण से इस व्रत का नाम वट सावित्री पड़ा है। इस व्रत के परिणाम स्वरूप सुखद और संपन्न दाम्पत्य जीवन का वरदान प्राप्त होता है और ऐसे वट सावित्री का व्रत समस्त परिवार की सुख संपन्नता के लिए भी किया जाता है। दरअसल सावित्री ने यमराज से न केवल अपने पति के प्राण वापस पाए थे, बल्कि उन्हें समस्त परिवार के कल्याण का वर भी प्राप्त किया था। पूजन के लिए आवश्यक सामग्री की हम बात करें इसकी, तो शास्त्रों के अनुसार वट सावित्री व्रत पूजन सामग्री खास महत्व होता है। ऐसी मान्यता है कि सही पूजन सामग्री के बिना की गई पूजा अधूरी मानी जाती है। पूजन सामग्री में बांस का पंखा, चना, लाल या पीला धागा, धूपबत्ती, फूल, कोई भी पांच फल, जल से भरा पात्र, सिंदूर, लाल कपड़ा आदि का होना अनिवार्य है। पूजन विधि की बात करें तो इस दिन महिलाएं सुबह उठकर नित्यकर्म से निवृत्त होने के बाद स्नान आदि कर शुद्ध हो जाएं। फिर नए वस्त्र पहनकर सोलह श्रृंगार करें। इसके बाद पूजन की सारी सामग्री को एक टोकरी, प्लेट या डलिया में सही से रख लें। फिर वट या बरगद वृक्ष के नीचे सफाई करने के बाद वहां सभी सामग्री रखने के बाद स्थान ग्रहण करें। इसके बाद सबसे पहले सत्यवान और सावित्री की मूर्ति को वहां स्थापित करें और फिर अन्य सामग्री जैसे धूप, दीप, रोली, फिरोई, चने, सिंदूर आदि से पूजन करें। ऐसे बिताएं व्रत का दिन। दोस्तों, इसके बाद लाल कपड़ा अर्पित करें और फल अर्पित करें। फिर बांस के पंखे से सावित्री सत्यवान को हवा करें और बरगद के एक पत्ते को अपने बालों में लगाएं। इसके बाद धागे को पेड़ में लपेटते हुए जितना संभव हो सके पाँच, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन, एक सौ आठ बार बरगद के पेड़ की परिक्रमा करें।
अंत में सावित्री सत्यवान की कथा पंडित जी से सुनने के बाद यथासंभव दक्षिणा देकर कथा खुद भी पढ़ लें। इसके बाद घर आकर उसी पंखे से अपने पति को हवा करें और उनसे आशीर्वाद प्राप्त करें। फिर प्रसाद में चढ़े फल आदि ग्रहण करने के बाद शाम के समय मीठा भोजन प्राप्त करें। अब चलते हैं इसकी कथा की ओर। दोस्तों, मद्र देश के राजा अश्वपति को पत्नी सहित संतान के लिए सावित्री देवी का विधिपूर्वक व्रत तथा पूजन करने के पश्चात पुत्री सावित्री प्राप्त हुई। फिर सावित्री के युवा होने पर एक दिन अश्वपति ने मंत्री के साथ उन्हें वर चुनने के लिए भेजा। जब वह सत्यवान को वर रूप में चुनने आई तो उसी समय देवर्षि नारद ने सभी को बताया कि महाराज द्युमत्सेन के पुत्र सत्यवान की शादी के बारह वर्षों पश्चात मृत्यु हो जाएगी। इसे सुनकर राजा ने पुत्री सावित्री से किसी दूसरे वर को चुनने के लिए कहा, मगर सावित्री नहीं मानी। नारद जी से सत्यवान की मृत्यु का समय ज्ञात करने के बाद वह पति व सास ससुर के साथ जंगल में रहने लगी। इसके बाद नारद जी ने बताए समय के कुछ दिन पूर्व से ही सावित्री ने व्रत रखना शुरू कर दिया था। जब यमराज उनके पति सत्यवान को साथ लेने आए तो सावित्री भी उनके पीछे चल दी। इस समय यमराज ने उनकी धर्मनिष्ठा से प्रसन्न होकर वर मांगने के लिए कहा तो उन्होंने सबसे पहले अपने नेत्रहीन सास ससुर की आंखों की ज्योति और दीर्घायु की कामना की। फिर भी सावित्री को पीछे आता देख दूसरे वर में उन्हें वरदान दिया कि उनके ससुर का खोया राज्यपाट वापस प्राप्त होगा। आखिर में सावित्री ने सौ पुत्र का वरदान मांगा। चतुराई पूर्वक मांगे गए वरदान के जाल में फंसकर यमराज को सावित्री के पति सत्यवान के प्राण वापस करने पड़े। यमदेव ने चने के रूप में सत्यवान के प्राण लौटाए थे, इसलिए प्राण रूप में वट सावित्री व्रत में चने का प्रसाद अर्पित किया जाता है। तो दोस्तों, यह था लेटेस्ट अपडेट वट सावित्री को लेकर। इस वीडियो को आप अधिक से शेयर करें और इसके संबंधित आपके मन में कोई प्रश्न हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, फिर आपके लिए उपस्थित होंगे नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Namaste india.